भारतीय मूल की अमेरिकी एस्ट्रोनॉट Sunita Williams स्पेस में फंसे हुए उन्हें दो महीने से ज्यादा का समय बीत चुका है। अब खबर ये आ रही है कि उन्हें आंख में तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है और कई तरह की बीमारियां भी उन्हें स्पेस में हो रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक लंबे समय से जीरो ग्रेविटी में रहने से उन्हें ये समस्या हुई है। विलियम्स को स्पेस फ्लाइट्स एसोसिएट और न्यूरो अकूल्स सिंड्रोम यानी कि एस ए एन एस हुआ है। ये एक बीमारी है और इस बीमारी में आंखों के लिए ज़रूरी पोषक तत्व उन्हें तब तक उन्हें उन तक जो है नहीं पहुंच पाते हैं, जिस वजह से ये बीमारी होती है और इससे नज़र धुंधली हो जाती है, आपको धुंधला दिखना शुरू हो जाता है और आंख के आकार में परिवर्तन आ जाता है। साथ ही फिलहाल उनके रेटिना और कॉर्निया और लेंस के स्कैन लिए जा रहे हैं और उनका इलाज भी स्पेस में ही किया जा रहा है। Sunita Williams के अलावा एस्ट्रोनॉट बूच विल्मोर भी यहाँ पर स्पेस में, SpaceStation में फंसे हुए हैं उन्हीं के साथ, और दोनों अंतरिक्ष यात्री 6 जून को अंतरिक्ष स्टेशन पहुंचे थे। Sunita Williams और उनके साथी बूच विल्मोर अमेरिकी एयर, एयरक्राफ्ट कंपनी Boeing और NASA के संयुक्त क्रू फ्लाइट स्टेशन मिशन पर गए थे और ये मिशन 8 दिन तक चलता रहा था। उन्हें 13 जून को वापस आना था, लेकिन स्पेसक्राफ्ट में कुछ खराबी आ गई जिसके कारण वो वापस नहीं आ सके। फिलहाल जो है दोनों ही 2 महीने से इंटरनेशनल SpaceStation में फंसे हुए हैं। NASA लगातार दोनों की वापसी के लिए नए-नए तरीके खोज रहा है, हालांकि सफलता नहीं मिल रही। और हाल ही में अमेरिकी स्पेस एजेंसी NASA ने कहा है कि दोनों की वापसी में फरवरी 2025 तक का वक्त लग सकता है। और साथ ही लॉन्च के बाद 25 दिनों में स्पेसक्राफ्ट के कैप्सूल में 5 हीलियम लीक हुए हैं और 5 थ्रस्ट कम काम करना बंद कर चुके हैं। इसके अलावा एक उन्होंने बताया है कि प्रोपलेट वॉल्व पूरी तरह से वहां बंद नहीं किया जा सका। स्पेस में मौजूद क्रू और अमेरिका के, अमेरिका में बैठे ह्यूस्टन ने मिशन के मैनेजर मिलकर इस, इस पर जो है बैठक कर रहे हैं और इसे ठीक करने का प्रयास कर रहे हैं। एक स्पेसक्राफ्ट में कई थ्रस्ट होते हैं जिसकी मदद से स्पेसक्राफ्ट अपना रास्ता और स्पीड बदलता है। वहीं हीलियम गैस जो है वो लीक होने की वजह से रॉकेट पर दबाव बनता है। इसका ढांचा मजबूत बना रहता है जिससे रॉकेट को अपनी फ्लाइट में मदद मिलती है। साथ ही अब ग्राफिक्स पर नजर डालते हैं और जानते हैं कि क्रू ड्रैगन मिशन की वापसी में देरी के साथ अब चिंताएं क्यों बढ़ गई है। दरअसल Sunita Williams और बूच विल्मोर दोनों अंतरिक्ष यात्रियों का स्वास्थ्य भी खराब हो रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आईएसएस पर लंबे एक्सपोजर से लेकर माइक्रोग्रेविटी तक SunitaWilliams और बुच विल्मोर को कई हेल्थ प्रॉब्लम्स जैसे बोन डेंसिटी की कमी और आंखों की रोशनी से जुड़ी समस्याएं भी हो रही हैं। ऐसे में डीएनए डैमेज होने के चलते कैंसर जैसी गंभीर बीमारी का सामना भी उन्हें करना पड़ सकता है। और इस समस्या के पीछे कथित यहाँ पर माइक्रोग्रेविटी के लंबे समय तक संपर्क में रहने की वजह बताया जा रहा है। SunitaWilliams की समस्या को एस ए एन एस के रूप में जाना जाता है। ये कथित तौर पर शरीर में द्रव वितरण पर असर डालता है, जिससे यहाँ पर दृष्टि संबंधी समस्याएं होती हैं, यानी कि दिखना बंद हो जाता है, आपकी आंखों संबंधी दिक्कतें हो सकती हैं और इससे दिखाई देना या फिर धुंधला नज़र का हो जाना और आंख की संरचना में बदलाव आना। और साथ ही विलियम्स की आंखों के स्वास्थ्य का पता लगाने के लिए उनके रेटिने और कॉर्निया और लेंस का स्कैन भी किया जा रहा है। साथ ही अंतरिक्ष मिशन में देरी के लिए बोइंग को कड़ी आलोचना का सामना भी करना पड़ा। जी हाँ, ऐसे में अपने अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए प्रतिद्वंदी स्पेस एक्स के अंतरिक्ष यान का चयन करना कंपनी के एक झटके की तरह होगा। और पिछले कुछ महीनों में कई रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया, ये बताया गया है कि बोइंग कई तकनीकी मुद्दों और देरी से जूझ रहा है, जिसके चलते भारी लागत आई है। और इस बीच एक और समस्या अंतरिक्ष यात्रियों के लिए स्पेस सूट को लेकर है। जी हाँ, दरअसल स्टार लाइनर के लिए डिजाइन किए गए space suit SpaceX Crew Dragon के लिए उपयुक्त नहीं है। और ऐसे में अगर SunitaWilliams और विल्मोर क्रू ड्रैगन से वापस लौटते हैं तो उन्हें अपने स्पेस सूट को त्यागना पड़ सकता है, वहीं छोड़ना पड़ सकता है, जिससे सुरक्षा संबंधी दिक्कतें पैदा हो सकती है। और ऐसे में कई सवाल खड़े होते हैं कि एक स्पेसक्राफ्ट से वो दूसरे स्पेसक्राफ्ट में बिना स्पेस सूट के कैसे आएंगे। रिपोर्ट्स ये बताती है कि क्रू, क्रू ड्रैगन मिशन के साथ स्पेस एक्स सूट भेजने पर भी विचार हो रहा है। और 50 से अधिक दिनों तक फंसे SunitaWilliams और बुच विल्मोर दोनों ही महत्वपूर्ण स्वास्थ्य चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। विशेष रूप से तेजी से हड्डियों के डेंसिटी में कमी, क्योंकि हड्डियां माइक्रोग्रेविटी में वजन का भार नहीं उठाती है। NASA के सामने अब एक बड़ी चुनौती है कि वो इस अंतरिक्ष यात्रियों को सुरक्षित रूप से वापस लाए और उनकी सेहत का ध्यान रखे। पूरी दुनिया स्थिति पर अब कड़ी नजर बनाए हुए हैं।